प्रश्न है, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए इक्कीस वर्ष, ऑप्शन बी पच्चीस वर्ष, ऑप्शन सी तीस वर्ष या ऑप्शन डी पैंतीस वर्ष। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पच्चीस वर्ष। और राज्यसभा का चुनाव लड़ने के लिए व्यक्ति की न्यूनतम उम्र तीस वर्ष होनी चाहिए और राष्ट्रपति के चुनाव के लिए न्यूनतम पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का सामान्यतः कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए पाँच वर्ष का, ऑप्शन बी छः वर्ष का, ऑप्शन सी आठ वर्ष का या ऑप्शन डी दस वर्ष का। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए पाँच वर्ष का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से अधिक किस अवस्था में बढ़ाया जा सकता है? आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए जब युद्ध चल रहा हो, ऑप्शन बी जब राष्ट्रीय आपातकाल चल रहा हो, ऑप्शन सी जब राष्ट्रपति अपने विवेक से ऐसा निर्णय ले या ऑप्शन डी जब मुख्य चुनाव आयुक्त निर्णय ले। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी जब राष्ट्रीय आपातकाल चल रहा हो। तो ऐसी स्थिति में लोकसभा के कार्यकाल को पाँच वर्ष से अधिक बढ़ाया जा सकता है। एक वर्ष में संसद के कम से कम कितने सत्र बुलाना अति आवश्यक है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए एक सत्र, ऑप्शन बी दो सत्र, ऑप्शन सी चार सत्र या ऑप्शन डी पाँच सत्र। आपको जितने भी प्रश्नों के उत्तर पता है उनके आंसर दीजिए और आगे चेक करते हुए जाइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी दो सत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति लोकसभा को कार्यकाल पूरा होने से पूर्व किसकी सलाह पर भंग कर सकता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए लोकसभा अध्यक्ष की सलाह पर, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति की सलाह पर, ऑप्शन सी सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर या ऑप्शन डी प्रधानमंत्री की सलाह पर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी प्रधानमंत्री की सलाह पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के किसी सदस्य की सदस्यता कितने समय तक लगातार अनुपस्थित रहने पर समाप्त की जा सकती है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए दो सप्ताह तक, ऑप्शन बी एक महीना तक, ऑप्शन सी दो महीने तक या ऑप्शन डी छः महीने तक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी दो महीने तक। लोकसभा सदस्य अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए लोकसभा अध्यक्ष को, ऑप्शन बी राष्ट्रपति को, ऑप्शन सी उपराष्ट्रपति को या ऑप्शन डी मुख्य चुनाव आयुक्त को। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए लोकसभा अध्यक्ष को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपातकाल के दौरान संसद लोकसभा का कार्यकाल एक बार में कितने समय के लिए बढ़ा सकती है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए दो महीने के लिए, ऑप्शन बी छः महीने के लिए, ऑप्शन सी एक वर्ष के लिए या ऑप्शन डी दो वर्ष के लिए। आपको जितने भी प्रश्नों के उत्तर पता है उनके आंसर दीजिए और आगे चेक करते हुए जाइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी एक वर्ष के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के अतिरिक्त लोकसभा में किन दो राज्यों का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए बिहार और आंध्र प्रदेश का, ऑप्शन बी महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल का, ऑप्शन सी कर्नाटक और आंध्र प्रदेश का या ऑप्शन डी तमिलनाडु और राजस्थान का। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल का, जिसमें महाराष्ट्र की अड़तालीस सीटें हैं और पश्चिम बंगाल की बयालीस सीटें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में लोकसभा की सीटों की कुल संख्या कितनी है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए बत्तीस सीटें, ऑप्शन बी पैंतीस सीटें, ऑप्शन सी चालीस सीटें या ऑप्शन डी पैंतालीस सीटें। अपना आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी चालीस सीटें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से केंद्र शासित प्रदेशों में देश का सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? आपके ऑप्शन हैं option A Chandni Chowk, option B Lakshadweep, option C Kolkata उत्तर या ऑप्शन डी मुंबई दक्षिण। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B Lakshadweep. Next question है, लोकसभा में किस संघ शासित क्षेत्र के सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आते हैं? आपके ऑप्शन हैं option A Delhi, option B Pondicherry, option C Lakshadweep या ऑप्शन डी अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। अगर प्रश्न अच्छे लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और लोगों तक शेयर भी कीजिए, क्योंकि प्रश्न बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, सभी लोगों तक पहुंचने चाहिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए दिल्ली। दिल्ली से लोकसभा के लिए सात सीटें निर्वाचित होकर आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के बैठक की अंतिम तिथि तथा दूसरी बैठक की प्रथम तिथि के बीच कितने समय से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए दो माह का, ऑप्शन बी तीन माह का, ऑप्शन सी छः माह का या ऑप्शन डी एक वर्ष का। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए दो माह का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए राष्ट्रपति को, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति को, ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष को या ऑप्शन डी सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष को। अगर आपने इससे पिछली वीडियो लोकसभा का प्रथम पार्ट नहीं देखा है तो आप यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद सदस्यों को प्रति महीने कितना वेतन मिलता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए बीस हज़ार रुपये, ऑप्शन बी पैंतालीस हज़ार रुपये, ऑप्शन सी पचास हज़ार रुपये या ऑप्शन डी एक लाख रुपये। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी पैंतालीस हज़ार रुपये। अगर प्रश्न अच्छे लगे हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और प्रतिदिन जी के जी एस और करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, पढ़ते रहिए।